नमस्कार किसान मित्रों, प्राकृतिक खेती में मैं सजन कुमार आपके अपने YouTube channel S K natural farming में एक बार फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको ये अमरूद का पौधा दिखा रहा हूँ। ये अमरूद का पौधा मैं पिछले 2020 में सितंबर में लगाया था मैंने, और फिर चाचा जी पास में ही रहते हैं हमारे, तो चाचा जी इसका पालन पोषण कर रहे हैं। और ये देखिए उन्नीस महीने में इस पौधे ने कितना बढ़िया छत्रक लिया है। और इस पौधे की पेड़ है वो भी दो फीट से ऊपर है। एकदम से बढ़िया पालन पोषण कर रहे हैं और इसकी देख रेख भी बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं। किसान भाइयों, कौन कहता है कि सीडलिंग का पौधा ग्रोथ नहीं करता? पिछले दिनों एक अमरूद लगा था, तो ये आप मानिए कि अगर एक अमरूद लगा था तो इस बार और भी ज़्यादा लगेंगे। इसलिए किसान भाइयों, अमरूद का पौधा लगाएं या किसी भी अनार है या नींबू का पौधा है तो आप सीडलिंग का पौधा लगाएं, बीज से तैयार करें, उसकी जड़ें ज़मीन में गहराई तक जाती हैं, इसलिए वो पौधा मजबूत भी रहता है और साथ में उसकी उम्र भी लंबी होती है। एक सीडलिंग का पौधा अनुमान के हिसाब से 20 से 30 साल तक रहता है। इसलिए किसान भाइयों, जहाँ तक हो सके सीडलिंग का पौधा लगाएं। अब मैं मेरे चाचा जी और चाची जी से मिलवाता हूँ, वो इन इस पौधे की देखरेख करते हैं, बहुत ही अच्छी तरह से इसका पालन पोषण करते हैं। ये देखिए मेरे चाचा जी इस पौधे की देखरेख कर रहे हैं, जो पीले पत्ते हैं वो तोड़ रहे हैं। चाचा जी पिछले उन्नीस महीनों से बहुत ही लाड प्यार से इस अमरूद के पौधे को पाल रहे हैं। और ये मेरी पास में चाची जी हैं, ये भी इनका हाथ बटाते हैं साथ में, और इसमें पानी और अन्य खाद का रख रखाव बहुत ही अच्छी तरह से करते हैं। अब मैं चाचा जी से पूछता हूँ कि चाचा जी इस पौधे को क्या देते हैं। चाचा जी आप बताइए, इस पौधे को क्या देते हैं?
इस पौधे को जीवेस्ट पानी में मिला करके इसको पानी डालते हैं सात दिन के अंदर, फिर अमृत,
हाँ। हाँ। जीवामृत, हाँ।
जीवा अमृत का पानी में मिला करके उसको डालते हैं, सात दिन से पानी देते हैं इसको।
हाँ। और चाचा जी इसकी कलियों की नोचिंग करते रहते हैं, जो इसकी कोपले है ना काची ज़्यादा बड़ी होती है तो उसकी नोचिंग कर देते हैं, और ये तो नोचिंग करने से इसने छत्रक का रूप भी बहुत अच्छा ले रखा है।
ले रखा है।
और देखो चाचा जी ने कितनी अच्छी तरह से मल्चिंग कर रखी है। पौधे में मल्चिंग करने का फ़ायदा यह है कि इसमें पानी देते हैं तो इसमें नमी बनी रहती है। चाचा जी बता रहे थे कि वेस्ट डिकम्पोजर और जीवा अमृत देते हैं इस पौधे को।
तो वेस्ट कम्पोजर और जीवामृत पौधे के लिए अमृत के समान होता है। इसलिए दोस्तों, अपने पौधे को हर रोज चाहे पानी तीन दिन से दें, लेकिन उस पर हाथ फेरें, बड़े लाड प्यार से पालें। पौधे को जितना अच्छे बच्चे की तरह लाड प्यार से पालेंगे, उतना ही अच्छी तरह से पौधा ग्रोथ करेगा। अब आप ही देखिए, ये सीडलिंग का पौधा है और कितनी अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है, वो भी उन्नीस महीने का पौधा।
फल भी लग रहे हैं।
इस और दोस्तों एक फल भी लग रखा है, ये जो अमरूद का है, ये फल लग रखा है, ये देखिए। बस दोस्तों, मैं आज इतनी ही जानकारी देना चाहता था आपको। धन्यवाद, नमस्कार, जय जवान जय किसान।